अस्सलामुअलैकुम, अल्लाह ताला की रहमतों बरकतों और आप सबकी दुआओं के साथ Lifestyle with Rabia में खुशामदीद। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज मैं स्टिच कर रही हूँ मीडियम साइज़ का टॉप। आप इसे शर्ट भी कर सकते हैं लंबी लेंथ रख के। तो सबसे पहले आपने फैब्रिक में देखना है कि अगर इस तरह की कोई स्टैम्प हो तो आपने उसको काउंट नहीं करना जब आपने मेजरमेंट करनी है। तो तो मैं सबसे पहले साढ़े चार इंच पे मार्किंग करूँगी इसको अलग करके, ताकि जब मैं इसको स्टिच करूँ तो ये उसके अंदर ना आ जाए, क्योंकि ये बिल्कुल किनारे पर भी नहीं था। तो पंद्रह इंच मैंने लंबाई ली है, साढ़े चार इंच मैंने इसकी चौड़ाई ली है। मार्क करूँगी इस तरह से। आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना। पंद्रह इंच लंबाई है, साढ़े चार इंच इसकी चौड़ाई है और जब मैं इसको ओपन करूँगी तो ये नौ इंच बन जाएगा। इसको मैं अलग से कट कर लूँगी। ये जो पैनल है सेंटर में डलेगा। अब मैं फिर आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। इसकी लेंथ जो है वो पंद्रह इंच है और चौड़ाई जो है वो नौ इंच है। बाईस इंच चेस्ट के हिसाब से हम फ्रंट पार्ट जो है वो किस तरह से तैयार करेंगे, आपने वीडियो को पूरा देखना है। ये नौ इंच है। अब जो नीचे वाला पार्ट है उसकी लेंथ और विड्थ हम कितनी रखेंगे, ये सेंटर वाला पार्ट है। तो पंद्रह इंच मैंने एंची टेप को ऊपर रखा है। बाकी जितनी आपने इसकी लेंथ को रखना है, आपने पैंतीस इंच रखना है, चौंतीस इंच रखना है। ये देखें पंद्रह इंच मैंने एंची टेप को ऊपर रखा है। उसके बाद जो है वो फैब्रिक की जो मेजरमेंट है वो मैं लूँगी। मैं रखूँगी सैंतीस इंच, जो कि तैयार हो के फ्रंट इसका छत्तीस और पैंतीस रह जाएगा। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप चौंतीस रखना चाहते हैं या पैंतीस रखना चाहते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है जितना आप शॉर्ट पहनना पसंद करते हैं, क्योंकि इसका जो फ्रंट है वो शॉर्ट है और बैक जो है वो थोड़ा सा लॉन्ग है। तो अपने आप साइज़ के हिसाब से इसको कम ज़्यादा करेंगे। मैंने बाईस इंच इसकी लंबाई ली है और तीस इंच इसकी मैंने चौड़ाई ली है। ये सिर्फ मैं फ्रंट पार्ट की बता रही हूँ, आपने इसका ये फ्रंट पार्ट कट करना है, बैक इसके साथ कट नहीं करना। सिर्फ अभी मैं आपको फ्रंट की कटिंग बता रही हूँ। बाईस इंच लंबाई और तीस इंच चौड़ाई पे मैंने इसको कट कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर सिलाई बड़ी करके चुन्नट डालूंगी और इसको नौ इंच के बराबर मैंने लेकर आना है इस तरह से। ये सेंटर में चुन्नट आएगी, इसको सिलाई करेंगे। जो बिगनर्स हैं वो उनको मैं बता दूं कि इस तरह से सिलाई भरी करके मशीन का पैर बड़ा करके सिलाई लगाएंगे और उसके बाद हम धागे को खींचेंगे और इस तरह से चुन्नट डाल जाएगी। चुन्नट को जब इसके साथ डालेंगे तो सिलाई करेंगे। सिलाई करने के बाद लोग कुछ इस तरह से होगी। ये इसका सेंटर वाला पार्ट है। अब इसके साइडों पर जो पैनल डालेंगे वो मैं लूँगी पाँच पाँच इंच उसकी चौड़ाई, ठीक है, पाँच और पाँच दस, और सेंटर वाला जो मैंने पैनल लिया है उसकी मैंने नौ इंच ली थी। तो दस इंच बन बनेगा फ्रंट का, लेकिन मैं पाँच पाँच पे इसको कट नहीं करूँगी। मैं आठ इंच चौड़ाई पे ये दो पार्ट कट करूँगी, क्योंकि साइड पर कटिंग में भी आना है तो मैं पाँच पे कटिंग नहीं करूँगी। आपने भी ये गलती नहीं करनी।
आठ इंच पे हम इसको कट करेंगे। जब मैं इसको डबल फोल्ड करूँगी, ये देखें आठ इंच चौड़ाई और सैंतीस इंच लंबाई पे मैं इसको कट करूँगी। ये फ्रंट पार्ट है, क्योंकि हमारा जो बैक पार्ट है हम उसको दो दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, जो कि फोल्ड होने के बाद फ्रंट पर आएगा। ये दो पार्ट मैं कट करूँगी फ्रंट के लिए, आठ इंच चौड़ाई के और सैंतीस इंच लंबाई। ये कुर्ती जो है वो टॉप आम टॉप से हटकर है, आम टॉप से ये हटकर स्टिच होगा। ये दो मैंने कट कर ली हैं और ये फ्रंट के ही हैं। इस तरह से मैं इसको रखूँगी अलग अलग। और जो मैंने चुनट वाला सेंटर वाला पैनल स्टिच किया था उसे मैं सेंटर में रखती हूँ इस तरह से। तो एक दाएं तरफ सिलाई लगाएंगे और एक बाएं तरफ। ये फ्रंट पार्ट की है, ये बैक की नहीं है। बैक जो है हम दो दो इंच एक्स्ट्रा लेंगे। बाईस इंच चेस्ट के हिसाब से फ्रंट वाला जो पार्ट है वो अठारह इंच बन रहा है। तो साइड की कटिंग बाद में करेंगे, आपने पाँच इंच नहीं लेना, आठ इंच चौड़ाई ही लेनी है। अब अब बैक पार्ट कट करेंगे तो बाईस इंच चेस्ट के लिए ग्यारह इंच बनता है, ग्यारह और ग्यारह बाईस, तो हम इसे तेरह पे कट करेंगे। दो दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। आपने कोशिश करनी है कि जो बैक पार्ट है वो तेरह इंच ना लें, वो ज़्यादा लें। जैसे कि हमने फ्रंट का पाँच इंच नहीं लिया, आठ इंच लिया है, तो आपने कोशिश करनी है कि तेरह इंच ना लें। अगर आपके पास फैब्रिक है तो आप इसको तकरीबन सत्रह अठारह पे कटिंग करें डबल फोल्ड करके, ठीक है। इसको मैं इस तरह इसके ऊपर रख के आपको दिखाती हूँ कि दो दो इंच ये देखें एक्स्ट्रा है, लेकिन हमें नीचे से ज़्यादा चाहिए। ऊपर से दो दो इंच ही आएगा, नीचे से किस तरह से ज़्यादा चाहिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना। और इधर से ही समझ के आपने कटिंग नहीं कर लेनी। ये देखिए मैंने बैक पार्ट रखा है, उसके ऊपर मैं फ्रंट रखूँगी। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। अगर आपको नज़र आ रहा हो कि फ्रंट जो है वो छोटा है और बैक जो है वो बड़ा है, चौड़ाई में भी और लंबाई में भी। ये देखें इस तरह से इसको पहले सेट कर लें। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने पाँच इंच एक्स्ट्रा ली है। जितनी भी आप जो भी आपने तैयार करना है, जितनी आपने शॉर्ट रखनी है फ्रंट, उससे आप पाँच इंच एक्स्ट्रा लेंगे बैक को। और जितनी आपने चेस्ट की चौड़ाई रखनी है उससे आपने दो दो इंच एक्स्ट्रा रखना है, मतलब चार इंच एक्स्ट्रा रखेंगे दोनों साइड से। ये देखेंगे फ्रंट है और नीचे वाला बैक पार्ट है। तो सबसे पहले मैं इसकी तीरे की मेजरमेंट करूँगी फ्रंट पार्ट की। बैक को हम अभी छेड़ा छाड़ी इसकी नहीं करेंगे। सात इंच पे मैं इसको मेजर करूँगी आर्म सॉरी तीरा, और सात इंच ही इसका आर्म होल लूँगी मैं। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये मीडियम साइज़ है, तकरीबन चौदह से पंद्रह साल की बच्ची को भी आ जाएगा। और चेस्ट से मैं रखूँगी नौ इंच पे, ठीक है, क्योंकि हमें अठारह इंच चाहिए फ्रंट वाला पार्ट। टोटल हमें चेस्ट बाईस चाहिए। ये देखें सात इंच लंबाई है तीरे की और साथ ही आर्म होल की। ऊपर से मैं मेजर करूँगी और पंद्रह इंच पे दोबारा से मार्क करूँगी, लाइन ड्रा करूँगी ताकि आपको भी समझने में आसानी हो। चेस्ट से मैं रखूँगी नौ इंच, तो आधा इंच मैं एक्स्ट्रा कट करूँगी जो कि सिलाई का मार्जिन होगा।
जितना हम चेस्ट से रखेंगे उतना ही हम नीचे कमर से रखेंगे, सेम उतना ही रखेंगे, कम ज़्यादा नहीं करेंगे। इसकी ऊपर से कोई शेप नहीं होगी, बिल्कुल सीधा होगा। नौ इंच मैंने ऊपर से रखा है, आधा इंच मैंने मार्जिन छोड़ा है कटिंग के लिए और सॉरी सिलाई के लिए। तो नीचे से भी मैंने नौ इंच और ऊपर से भी नौ इंच, मतलब साढ़े नौ नौ इंच पे मैं इसको कटिंग करूँगी। मार्क मैंने नौ पे किया है लेकिन कटिंग मैं इसकी साढ़े नौ पे करूँगी। सीधी लाइन ड्रा करूँगी। अब इसी लाइन को मैं कॉर्नर पर ले जाऊँगी इस तरह से, जैसे कि हम ए लाइन शेप कटिंग करते हैं उस तरह से। ये फ्रंट पार्ट पे मार्क करना है आपने, इसको बैक पे मार्क नहीं कर देना। ये कोने पे मैं ले आऊँगी और अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। ऊपर से मैं थोड़ी सी इसकी तिरछी कटिंग करूँगी आधी इंच के बराबर यहाँ से। और फ्रंट जो है हमने जिस तरह से फ्रंट पार्ट की फ्रंट आर्म होल की कटिंग करते हैं वो भी हमने साथ ही कर लेनी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर आप और भी प्यारे प्यारे फ्रॉक की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल का विजिट कर सकते हैं। सिर्फ आपने फ्रंट पार्ट कट करना है, बैक कट नहीं कर देना गलती से भी। सिर्फ मैं फ्रंट पार्ट उठाऊंगी और इस तरह से मैं इसको कट कर लूँगी। अगर आपको किसी पार्ट की समझ ना आए तो आप इसे स्टॉप करके भी देख सकते हैं। फ्रंट की कटिंग हो चुकी है तो बैक की किस तरह से करेंगे इसको आपने गौर से देखना है। ये देखिए, इसको मैं सेट करती हूँ। ऊपर से सेट करने के बाद आपने इसको बिल्कुल इस तरह से सीधा नहीं रखना नीचे से, ठीक है। यहाँ से आपने शेप इसकी सीधी नहीं रखनी, जो शेप तिरछी आएगी इस तरह से रखना है। ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने साइड पर रखा है क्योंकि मेरे पास फैब्रिक कम था तो मैंने इस वजह से इसको नीचे रखा है। अगर आपके पास फैब्रिक ज़्यादा है तो मैंने आपको बताया आपने तेरह इंच इसकी चौड़ाई नहीं लेनी, आपने सत्रह अठारह इंच लेनी है ताकि कटिंग जो है वो एक ही दफ़ा सीधी हो जाए, क्योंकि इसमें जोड़ जो है वो बुरा लगेगा। और मेरा फैब्रिक जो है कुछ इस तरह का था कि इसमें जोड़ फील नहीं होगा, इस वजह से मैंने इसमें जोड़ डाला है। अब मैंने इसको चार चार इंच पे मार्क किया है, दो दो इंच दोनों साइड पर चला जाएगा तो टोटल ये चार बनता है। नीचे से भी इसको थोड़ा सा खोल के बिल्कुल सीधा करके कटिंग नहीं करनी, चार चार इंच पे मैं इस तरह से मार्क करूँगी। यहाँ से मैं स्केल की मदद से लाइन को भी इक्वल कर देती हूँ ताकि आपको समझ आए। और मैंने कोई भी लुकन छुपाई नहीं की, मैंने आपको साफ बताया कि इधर जोड़ डाला है। अगर आपके पास फैब्रिक है तो आपने जिस तरह बताया उस तरह से कटिंग करेंगे। थोड़ी सी राउंड शेप बनाएंगे। राउंड शेप किस तरह से की है बैक साइड की वो आपने देख ली है। अब मैं इसको चार चार इंच के इक्वल करके तो मैं कटिंग कर लूँगी। बैक साइड पे राउंड और ये सारी चार चार इंच बैक साइड बढ़ा के तो इसकी मैं कटिंग करूँगी, आर्म होल की भी, और ऊपर से मैं दो आधी इंच के बराबर मैंने इसकी आपकी कटिंग की थी फ्रंट की, वो भी मैं कटिंग कर लूँगी। तो कटिंग कर लेती हूँ। बाकी सारी शर्ट को हम उसी तरह से स्टिच करेंगे। इसकी नेक भी वैसे ही बनाएंगे जैसे कि हम आम नेक बनाते हैं। सिर्फ ये जो है बैक पार्ट, ये समझने वाली बात है, और इसको मैं कट कर लूँगी। आर्म होल भी और तिरछी कटिंग करूँगी ऊपर से। स्लीव इसके मैंने इलास्टिक वाले बनाए थे।
ये देखें जी, गला मैं बना चुकी हूँ, राउंड शेप में मैंने सिंपल गला बनाया है। फ्रंट मैं इसका जोड़ चुकी हूँ। अगर आपके पास fashion पट्टी है तो वो आप लगाएंगे, पाइपिंग लगाना चाहते हैं तो वो लगाएंगे। यहाँ साइड पर तो मैंने ना पाइपिंग लगाई है ना fashion पट्टी, जस्ट मैंने इसको बिल्कुल सिंपल सा बारीक फोल्ड किया है चारों साइड से, ठीक है। दोनों साइड से, फ्रंट से और नीचे से घेर और बैक साइड से भी मैंने इसी तरह से बारीक फोल्ड किया है ताकि धागे जो है वो ना निकलें। ये नीचे से भी मैंने इसको सिलाई कर लिया है। सारा सिलाई करने के बाद ये देखें नेक जो है वो बिल्कुल सिंपल तैयार किया है। बैक साइड पर मैंने बटन टेक रेडी किया है क्योंकि ये तेरह से चौदह साल की बच्ची का है तो गला पहनने में मुश्किल ना हो। अब बैक को उठाएंगे, ये देखें सिलाई मैं कर चुकी हूँ नीचे से भी और साइड से भी। यहाँ से उठा के इसको मैं यहाँ पे रखूँगी और आपने चेस्ट का साइज़ जो है वो मेज़र कर लेना है, उसके अकॉर्डिंग ही हम इसको सेट करेंगे। जो बिगनर्स हैं मैं उनको बताती चलूँ कि आपने क्या करना है। अगर आपको लगे कि ये बिल्कुल सेट है, उधर ही आपने इसकी पहले मार्किंग करनी है, फिर आपने इसको सिलाई करना है ताकि जब आप इसको सिलाई करें तो ये आगे पीछे ना हो जाए। जैसे एक तरफ से किया है दूसरी तरफ से भी मैं इसी तरह से फोल्ड करूँगी। ये देखें दोनों साइड से जब आप इसको इस तरह से फोल्ड कर लें, पहले आपने चेस्ट का साइज़ मेज़र कर लेना है। अगर बड़ा छोटा लगे तो आपने इसको पहले सेट करना है, फिर चाक की मदद से निशान लगाएंगे और फिर हम इसकी सिलाई करेंगे। आर्म होल देखें, आर्म आर्म होल जैसा है, इसके साथ मैं बाद में स्लीव अटैच करूँगी। और ये देखें जी, नीचे से जब आपने इसको स्टिच करना है तो सात इंच मैंने इसको सिलाई नहीं किया। ये बाप की अपनी मर्ज़ी है, आप इसको इस तरह से ओपन रखना चाहते हैं या स्टिच करना चाहते हैं। मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं। लेस मैंने इसलिए अटैच किया ताकि ये थोड़ा सा प्रोमिनेंट हो। और ये देखें जी, फ्रंट शॉर्ट है और बैक लॉन्ग है। फाइनल लुक इसकी ये है कि सिंपल सा नेक है इसका और इलास्टिक वाले मैंने बाजू बनाए हैं जो कि बिल्कुल भी तंग नहीं है, लूज़ मैंने रखे हैं ताकि इरिटेट भी ना हो। ज़्यादा तंग करके भी मैंने नहीं डाला। ये जो मैंने साइडों से दो दो इंच फोल्ड किया है उसके ऊपर मैंने ये बारीक वाली लेस लगा दी है और सेंटर में चुन्नट है। बैक इसका लॉन्ग है और फ्रंट इसका शॉर्ट है। आपने ज़रूर फीडबैक देना है कि आपको ये जो टॉप है, ये शर्ट है, ये कैसी लगी। अगर आप और भी प्यारे प्यारे फ्रॉक की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं। ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आपको ये टॉप जो है वो कैसा लगा। ये देखें जी, राउंड शेप है इधर से ओपन करने पर और ये माशाल्लाह से बहुत ही प्यारा लगता है। लेस की जगह आप बटन भी लगा सकते हैं, मैंने बटन नहीं लगाए ताकि बाद में जब इसको हम घर में यूज़ करते हैं तो पहनने में मुश्किल होती है, बटन जो है वो चुभते हैं। अगली वीडियो में इंशाल्लाह से फिर किसी नई वीडियो के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।